दोस्तों, आज मैं आपको काली गोरी बहनों का जादुई मेकअप कहानी सुना रही हूँ।
ममता, अगर हमारे गाँव में इतने बड़े जमींदार न होते तो मुझे भी नौकरी करने के लिए शहर जाना पड़ता।
बात तो आपने सही की, लेकिन आपकी कामयाबी में हमारी बेटी का भी बहुत बड़ा हाथ है। जब से मधु पैदा हुई है तब से सब कुछ अच्छा हो रहा है।
बिल्कुल सही कहा तुमने ममता, हमारी मधु किसी परी से कम नहीं है।
तभी वहाँ पर उनकी बेटी मधु आ गई। पापा पापा घोड़ा बनो ना, मुझे घोड़े की सवारी करनी है।
अरे क्यों नहीं बेटा, मैं तेरे लिए घोड़ा तो क्या गधा भी बन जाऊँगा।
दिन ऐसे ही बीतने लगे और फिर से एक बार ममता प्रेग्नेंट हो गई।
ममता, लगता है ऊपर वाला हमसे बहुत खुश है, हमारी ज़िंदगी में एक और परी आने वाली है।
तभी हम देखते हैं कि स्वर्ग में दो परियाँ आपस में बात कर रही थी। बहन, रमेश के परिवार में एक परी और आने वाली है। ये बात तो पूरी तरह से सच है, लेकिन क्या ये लोग उस परी को पहचान पाएँगे? ये रमेश के परिवार के लिए एक परीक्षा है। बिल्कुल सही कहा बहन, अब देखते हैं ये अपने होने वाली बेटी को पहचान भी पाते हैं या नहीं। ऐसे ही नौ महीने बीत गए। एक दिन अचानक ममता के पेट में बहुत ज़ोर से दर्द होने लगा।
आ, मधु के पापा, मेरे पेट में तो बहुत तेज दर्द उठ रहा है।
आह आह! तभी रमेश भागकर ममता के पास आया। पापा, मम्मी का पेट इतना फूला हुआ क्यों है? लगता है इन्होंने कुछ ज़्यादा ही खा लिया है।
नहीं बेटा, ममता, मैं जल्दी से काकी को बुलाकर लाता हूँ, लगता है डिलीवरी का समय आ गया है।
रमेश भागा भागा गाँव में गया और गाँव में से एक बूढ़ी काकी को बुलाकर लाया।
काकी अपने साथ कुछ और भी औरतों को ले आई। रमेश बेटा, मधु बेटी को लेकर बाहर जा, हम थोड़ी देर बाद तुझे खुशखबरी देने आते हैं।
मधु बेटा, चलो हम लोग बाहर खेलने चलते हैं।
रमेश अपनी बेटी को लेकर घर के बाहर चला गया। अंदर काकी ने उन औरतों के साथ मिलकर ममता की डिलीवरी को अंजाम दिया।
थोड़ी देर बाद दोनों काकी बाहर आई और कहने लगी,
बेटा, तू एक और बेटी का बाप बन चुका है, मुबारक हो। वो औरतें वहाँ से चली गई। रमेश अपनी बेटी को लेकर बहुत खुशी खुशी घर के अंदर पहुँचा, लेकिन अपनी नवजात बेटी को देखकर उसका मुँह बन गया, क्योंकि उसका रंग बहुत काला था।
ये क्या हुआ ममता? तुम्हारा रंग भी गोरा, मेरा रंग भी गोरा, मधु बेटी का भी रंग गोरा।
फिर हमारी ये दूसरी बेटी काली कैसे पैदा हो गई?
मधु के पापा, काले गोरे से क्या होता है? जो भगवान की मर्ज़ी होती है वही होता है ना। काली तो रात भी होती है, लेकिन रात से हम लोग नफरत थोड़ी करने लगते हैं।
ममता, मैं तुझे बहुत सीधी साधी औरत समझता था, पता नहीं ये किसका पाप है, मैं इसे अपनी बेटी नहीं मानता, मेरी सिर्फ़ एक बेटी है मधु।
रमेश का ये रवैया देखकर ममता को बहुत दुख हुआ। खैर,
पर माँ तो आखिर माँ होती है। फिर कुछ दिनों बाद,
काली वाली बेटी को भी उतना ही प्यार करती थी जितना मधु को, लेकिन उसका पिता और मधु दोनों ही उससे बहुत चिढ़ते थे। ममता ने अपनी बेटी का नाम सुंदरी रख दिया। धीरे धीरे दोनों जवान हो गई। माँ ने तेरा नाम सुंदरी इसलिए रखा है क्योंकि तू असल में सुंदर है नहीं। मुझे तो तुझे अपनी बहन कहते हुए भी शर्म आती है। दीदी, आप मेरी सगी बहन होकर मुझसे इस तरह बात करती हो।
मैं भी तो सुंदर हूँ, बस मेरा रंग ही तो काला है ना।
काले रंग वाले कब से सुंदर होने लगे हाँ? तू सुबह सुबह मेरे सामने मत आए कर, मेरा सारा दिन खराब हो जाता है। खैर, मैं कॉलेज जा रही हूँ। मधु और सुंदरी दोनों अलग अलग कॉलेज में पढ़ती थी, क्योंकि मधु नहीं चाहती थी कि उसकी काली बहन के बारे में उसकी सहेलियों और दोस्तों को पता चले। इसीलिए उसके पिता ने सुंदरी का एडमिशन दूसरे कॉलेज में और मधु का एडमिशन दूसरे कॉलेज में करा दिया।
रात में रमेश अपनी बेटी मधु के लिए बहुत सुंदर सुंदर ड्रेस लेकर आया।
मधु, देखो तुम्हारे पापा तुम्हारे लिए क्या लेकर आए हैं।
अरे वाह पापा, कितनी सुंदर सुंदर ड्रेस है।
तभी वहाँ पर सुंदरी और उसकी माँ भी आ गई।
अरे वाह दीदी, ये कपड़े आप पर बहुत अच्छे लगेंगे, एक बार पहनकर दिखाइए ना।
देख, ज़्यादा चापलूसी करने की ज़रूरत नहीं है। मैं तेरे लिए कपड़े लेकर नहीं आया हूँ, अपनी बेटी के लिए लेकर आया हूँ।
पापा, मैंने आज तक आपसे कभी कुछ मांगा ही नहीं। मैंने कब कहा कि ये मेरे कपड़े हैं? मैं तो अपनी बहन की खुशियों को देखकर ही खुश हो जाती हूँ।
अरे मैंने तुझे कितनी बार मना किया है, मुझे पापा मत बोला कर।
पता नहीं किसकी औलाद है तू, इतना काला खून मेरा तो नहीं हो सकता।
देखिए, बार बार आप मुझ पर इल्ज़ाम लगाना बंद कीजिए। मेरे चरित्र पर उंगली उठाने से पहले कम से कम एक बार अपने दिल से भी तो पूछ कर देख लीजिए कि क्या मैं कभी ऐसा कर सकती हूँ।
अगर तूने ऐसा कुछ नहीं किया तो इतनी काली लड़की तेरी कोख में आ कैसे गई? ऊपर वाले का शुक्रिया अदा कर कि मैं तुम दोनों को इस घर में रहने दे रहा हूँ, वरना कब का निकाल कर बाहर फेंक चुका होता।
खैर,
ये अब रोज का ही काम बन गया था। ऐसे ही दिन बीतते रहे। एक दिन सुंदरी
सुंदरी अकेले ही पास के गार्डन में कहीं घूम रही थी। तभी उसने एक मोरनी को देखा। अरे वाह, कितनी सुंदर मोरनी है ये। पास जाकर देखती हूँ। सुंदरी ने पास जाकर देखा तो मोरनी के खून निकल रहा था। वो घायल अवस्था में पड़ी हुई थी। मोरनी तो घायल हो चुकी है, मुझे इसका इलाज करना होगा, इसे घर लेकर जाती हूँ। सुंदरी मोरनी को अपने घर लेकर चली आई और
सुंदरी ने मोरनी के घाव पर मरहम लगाया और उसके पट्टी भी बांधी।
भी बांधी, जिससे मोरनी अब ठीक होने लगी। दोनों की खूब दोस्ती भी हो गई। एक दिन मोरनी ने सुंदरी से कहा, सुंदरी, तुम ऊपर से तो खुश रहती हो, लेकिन तुम्हारे अंदर मुझसे भी गहरे जख्म हैं। तुम मेरी दोस्त हो, मुझे बता सकती हो। अब तुम्हें क्या बताऊँ, मेरा रंग काला होने की वजह से कोई भी मुझसे दोस्ती नहीं करना चाहता। यहाँ तक कि मेरे पिता मुझे अपनी बेटी भी नहीं मानते। मेरी खुद की बहन मुझसे नफरत करती है। सुंदरी, तुमने मेरे घाव को ठीक करके मेरी ज़िंदगी बचाई थी।
सुंदरी, तुमने मेरे घाव पर मरहम लगाया ना, अब मैं भी तुम्हारे घाव पर मरहम लगाऊँ।
तुम तुम मेरे घाव को नहीं भर सकती, क्योंकि मेरे घाव बहुत गहरे हैं। तभी वो मोरनी देखते ही देखते एक परी बन गई। सुंदरी ये देखकर हैरान हो गई। मैं एक परी हूँ। मैं तुम्हें एक जादुई मेकअप किट देती हूँ, जिसे लगाकर तुम इस दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की बन जाओगी। बिल्कुल परी जैसी। लेकिन एक बात याद रखना, अमावस्या की काली रात घर के बाहर मत निकलना, वरना फिर से तुम्हारा रंग काला हो जाएगा। इतना कहकर वो परी गायब हो गई।
पर मधु ने चुपचाप से ये सब सुन लिया था।
वो तुरंत सुंदरी के कमरे में पहुँच गई। सुंदरी, तू मेरी बहन है ना? थोड़ा सा मेकअप मुझे भी दे दे प्लीज़। सुंदरी का दिल बहुत बड़ा था। उसने थोड़ा सा मेकअप का सामान मधु को भी दे दिया। अगले दिन सुंदरी बिल्कुल परी जैसी बन गई। वो चाँद की तरह चमकने लगी, जिसे देखकर उसकी माँ ममता और पिता रमेश हैरान रह गए।
ममता, तेरी बेटी को क्या हो गया?
कल तक तो ये बिल्कुल काली थी, अचानक इतनी सुंदर कैसे हो गई?
परमात्मा को लगा होगा कि उसके बनाए हुए काले रंग से हर कोई नफरत करता है, इसीलिए शायद उसने मेरी बेटी का रंग भी गोरा कर दिया। और उस जादुई मेकअप से मधु और भी सुंदर हो गई। अब उन दोनों के माँ बाप उन दोनों को खूब प्यार करते।
फिर एक दिन अमावस्या वाली रात अचानक रमेश को मिर्गी का दौरा पड़ने लगा। उसकी साँसें भी फूलने लगी।
मधु बेटा, मैंने तुझे कार चलाना सिखाया है ना। जल्दी से मुझे अस्पताल ले चल। ऐसा लग रहा है मुझे हार्ट अटैक आ जाएगा। मेरी हालत बहुत खराब हो रही है।
बेटा मधु, जल्दी से गाड़ी निकालो, मैं इनको लेकर बाहर आती हूँ।
आज अमावस्या है। अगर आज मैं घर से बाहर निकली तो मैं काली हो जाऊँगी। मैं बाहर नहीं जा सकती पिताजी। कोई बात नहीं, मेरी माँ ने मुझे भी कार चलाना सिखाया है। मैं पिताजी को अस्पताल लेकर चलूँगी। चलो माँ। सुंदरी ने कार स्टार्ट की और अपने पिता को लेकर अस्पताल पहुँच गई। डॉक्टर ने उसका इलाज किया। सुबह तक वो पूरी तरह ठीक हो गया, लेकिन जब सुबह उसकी नींद खुली, तब
तब उसने देखा कि सुंदरी तो फिर से काली हो गई थी।
उसकी माँ भी वहाँ पर खड़ी थी।
ये तुम्हें क्या हो गया? कल तक तो तुम बिल्कुल गोरी हो गई थी, फिर से काली कैसे हो गई?
सुंदरी ने परी वाली सारी बात अपने पिता को बता दी। अब रमेश की आँखों में पश्चाताप के आँसू थे।
इसका मतलब सिर्फ़ काली हो जाने के डर से मधु मुझे अस्पताल तक लेकर नहीं आई।
तभी वहाँ पर परी प्रकट हो गई। वो परी मैं ही हूँ, रमेश और ममता पर
परमात्मा ने जानबूझकर आपको काली संतान दी थी।
क्योंकि वो जानना चाहते थे कि आप लोग ऊपर ऊपर से ही अच्छे हो या दिल से भी अच्छे हो। लेकिन रमेश, तुम दिल से अच्छे नहीं थे। तुम्हारे अंदर काले और गोरे के बीच का भेदभाव पता नहीं किसने डाल दिया था। तुमने अपनी ही पत्नी पर शक किया, खुद की बेटी को बेटी मानने से इनकार कर दिया। आज से सुंदरी बिल्कुल गोरी हो जाएगी। वहीं मधु और तुम अपना पूरा जीवन काले रंग के साथ बिताओगे। अब रमेश और मधु काले हो गए। तब उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ, लेकिन अब सभी लोग खुशी खुशी रहने लगे।
माँ से प्यारी सास।
विदाई के वक्त सिमरन अपने पिता से लिपट कर खूब रोती है। बाबा बाबा मुझे आपकी बहुत याद आएगी। अब मैं कैसे रहूँगी आपके बिना?
बेटी, जब भी तेरा मन करे तो आ जाना। यह घर हमेशा तेरा ही रहेगा। जा बेटी, अब अपनी माँ से भी मिल ले।
माँ, मुझे आपने जो भी प्यार दिया उसके लिए शुक्रिया। हम्म अब ज़्यादा ड्रामे मत दिखाओ और अब जा यहाँ से।
ये कह के रमोला ने उसे तेज से धक्का दे दिया।
तभी उसका पति नैतिक उसे संभाल लेता है।
क्या हुआ? तुम गिर कैसे गई?
वो वो लहंगा पैर में अटक गया था बस इसी वजह से। फिर सिमरन अपने मन में सोचती है अच्छा हुआ माँ को धक्का देते हुए किसी ने नहीं देखा। मैं हमेशा माँ के प्यार के लिए तरसती रही, लेकिन उन्होंने मुझे कभी प्यार नहीं दिया। फिर सिमरन ब्याह कर घर आ जाती है। उसकी सास ने उसके स्वागत में गुलाब के फूल बिछाए होते हैं। साथ ही वो बड़े प्यार से उनकी आरती उतारती है और गिफ्ट में उसे सोने का हार देती है। ये ले मेरी प्यारी बहू, तेरा सगुन।
अब से ये घर तुम्हारा है, तुम ही इसे संभालोगी।
हम सब भी तुझे कुछ भी चाहिए होगा या किसी काम में मदद चाहिए हो तो हमें कहना। अच्छा अब तुम दोनों थक गए होंगे, थोड़ी देर आराम कर लो, बाकी की रस्में फिर करेंगे। शुक्रिया माँ जी। सिमरन नैतिक के साथ कमरे में चली जाती है और आराम करती है। फिर दिन के एक बजे उसकी नींद खुलती है। ओ गॉड, कितनी देर हो गई। मेरी पहली रसोई की रस्म भी अभी बाकी थी। माँ जी तो बहुत गुस्सा करेंगी।
सिमरन जल्दी से बाथरूम की तरफ़ दौड़ी।
बाथरूम से नहाकर निकल रहा नैतिक सिमरन से टकरा जाता है और सिमरन फिर गिरने वाली थी कि तभी वो उसे संभाल लेता है। इतने में उनके कमरे में सिमरन की सास कमला आ जाती है। अरे बच्चों, ये क्या कर रहे हो? कम से कम दरवाज़ा तो बंद कर लेते।
माँ, ऐसा कुछ नहीं है, वो तो बस हम टकरा गए थे।
<laughs> कोई नहीं बच्चों, अभी तो तुम्हारे दिन है खेलने कूदने के। <laughs>
अच्छा अच्छा अब चलो दोनों नहा धो के नीचे आ जाओ।
खाना लग गया है टेबल पर। माँ जी, मुझे माफ़ कर दीजिए, मेरी आँखें नहीं खुली।
कोई बात नहीं बेटी, मैं समझती हूँ। शादी की थकान होगी अभी शरीर में। अपनी सास की बात सुनकर सिमरन सोचती है, माँ जी ने तो मुझे बिल्कुल भी नहीं डांटा, लेकिन जब मैं अपने घर पर एक बार लेट उठी थी तो माँ ने क्या हाल कर दिया था मेरा। हे भगवान, सुबह के नौ बज गए और ये अभी तक सोई पड़ी है।
और कब तक सोएगी महारानी? घर के काम धंधे कौन करेगा?
तेरे पापा का टिफ़िन और घर की साफ़ सफ़ाई कौन करेगा? चल अब उठ। माँ, मेरी तबीयत ठीक नहीं और बुखार सा भी लग रहा है। तू ऐसे नहीं मानेगी।
रमोला, बस भी करो। आखिर तुम कितना कठोर बनोगी मेरी बेटी के साथ। मैं जानता हूँ कि तुमने उसे जन्म नहीं दिया, लेकिन कभी तो उस पर झूठी ममता दिखा दिया करो।
आप चुप रहिए जी, मैं जो कर रही हूँ इसकी भलाई के लिए कर रही हूँ। कल
अरे कल को अपने ससुराल जाएगी और वहाँ भी ये बीमार हो गई तो वहाँ बहाना थोड़ा ही सुनेंगे इसका।
ही ना, अभी से इसे तैयार कर रही हूँ।
ठीक है, लेकिन उस बेचारी के साथ जरा ठीक से पेश आया करो। आखिरकार वो हमारी इकलौती बेटी है।
तभी नैतिक सिमरन से कहता है
सिमरन कहाँ खो गई? चलो तैयार हो जाओ।
हाँ हाँ। कुछ देर बाद सिमरन तैयार होकर नीचे आ जाती है, जहाँ उसकी सास उसकी नज़र उतारती है। आ, थु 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 थु, मेरी बहू को किसी की नज़र ना लगे। आ,
आजा मेरी प्यारी बहू, अब खाना खा ले।
सब मिलकर खाना खाते हैं। फिर सिमरन प्लेट उठाने लगती है तो उसके हाथ से एक प्लेट नीचे गिर जाती है और टूट जाती है। अब माँ जी मुझे माफ़ कर दीजिए, वो मैं मैं
कोई बात नहीं बहू।
अरे क्या हुआ बहू, तू इतना घबरा क्यों रही है? कुछ भी तो नहीं हुआ। बर्तन है, टूट गया तो क्या दूसरा आ जाएगा? नहीं नहीं माँ जी, वो वो मैं सचमुच मुझे माफ़ कर दीजिए। मैं मैं बहुत गड़बड़ करती हूँ। मुझे मत चलाइए मत मारिए। करम जली तूने ये नया कप तोड़ दिया। मेरा
अरे तूने तो मेरा नया कप का सेट ही तोड़ दिया, अभी मैं तेरी खबर लेती हूँ।
रमोला चूल्हे में से गरम लकड़ी निकालकर सिमरन के हाथ पर लगा देती है। सिमरन ज़ोर ज़ोर से चिल्लाती है, मत जलाइए मुझे, मत जलाइए। नैतिक जल्दी से सिमरन को गले से लगा लेता है।
क्या हुआ? कौन जला रहा है तुम्हें?
बहू, क्या हुआ? मुझे पता। माँ जी, एक बार मुझसे ऐसे किसी का कप टूट गया था तो
तो तो उसने मुझे जला दिया था।
लेकिन लेकिन हम तुझे ऐसी कोई सजा नहीं देंगे। आ, तू मेरे पास आ और मेरे गले लग जा। हम्म, मेरी बच्ची यूँ घबराते नहीं। ऐसे ही दिन गुजरते हैं। कमला अपनी बहू को बहुत प्यार करती थी। वो उसे किसी भी गलती के लिए डांटती नहीं थी। वो उसे प्यार से समझाती थी। कमला अपनी बहू के लिए कुछ न कुछ खाने के लिए बाज़ार से लाती रहती या नए नए कपड़े उसके लिए बनवा देती।
अपनी सासू माँ का इतना प्यार देखकर सिमरन की आँखों में आँसू आ जाते थे।
ऐसे ही एक रोज कमला सिमरन की पसंद का गाजर का हलवा बनाती है और उसे अपने हाथों से खिलाती है। तो सिमरन की आँखों से खुशी के आँसू बहने लगते हैं। ये देख कमला सिमरन से कहती है, बस बहू, बहुत हुआ। मैं जब भी तुझे ज़्यादा प्यार देने की कोशिश करती हूँ तो तेरी आँखों से आँसू बहने लगते हैं। आखिर क्या बात है बेटी?
मैं भी तो तुम्हारी माँ जैसी हूँ, मुझे नहीं बताओगी क्या?
जी, आप तो बहुत अच्छी हो और मुझे बहुत प्यार करती हो, लेकिन तभी दरवाजे पर दूध वाला आता है। सिमरन को देखकर उसकी नज़र उस पर फिसल जाती है और वो उसका हाथ पकड़ लेता है। छोड़ो छोड़ो मुझे, छोड़ो।
एकदम मलाई की तरह मखमली हो तुम तो।
तभी कमला भी वहाँ आ जाती है और उसे देखकर दूध वाला कहता है।
माँ जी देखो ना, आपकी बहू मेरा हाथ पकड़ रही है।
कमला जोरदार थप्पड़ उस दूध वाले को मारती है। नास पिटे।
करम जले मेरी बहू को छेड़ेगा, उस पर इल्ज़ाम लगाएगा, ये
ये ले। कमला उसे मारकर वहाँ से भगा देती है। अपने ऊपर अपनी सास का भरोसा देखकर सिमरन रो पड़ती है और अपनी सास के गले लग जाती है।
आप बहुत अच्छी हो माँ जी, आपने मुझ पर भरोसा किया, नहीं तो माँ तो क्या माँ बहू? आप पूछ रही थी ना कि आपका ज़्यादा प्यार पाकर मेरी आँखें नम क्यों हो जाती है? क्योंकि बचपन से लेकर आज तक मैं जिस प्यार के लिए तरसती रही, वो प्यार आपने मुझे दिया है। जब मैं छह महीने की थी तभी मेरी माँ गुजर गई थी, तब बाबा दूसरी माँ लेकर आए ताकि वो मुझे माँ का प्यार दे सके। लेकिन उन्होंने कभी मुझे माँ का प्यार नहीं दिया और अब वो प्यार मुझे आपसे मिला। जैसे आज दूध वाले ने हरकत की, ऐसे एक बार मेरे यहाँ के दूध वाले ने मेरे साथ की थी, लेकिन माँ ने उसे गलत ठहराने की जगह मुझे ही गलत समझा था। को
अब से मैं तेरी माँ हूँ बेटा, मुझे बताया कर।
और रमोला बहन ने भले ही तुम्हें प्यार ना दिया हो, लेकिन एक यशोदा बनकर तुम्हें पाला तो है, तभी तो मुझे इतनी प्यारी बेटी जैसी बहू मिली है। तभी दरवाजे पर रमोला और मनोहर खड़े होते हैं। ये सब बातें सुनकर उनकी आँखों में आँसू आ जाते हैं। रमोला को अपनी गलती का एहसास हो जाता है और वो सिमरन से माफ़ी मांगती है। उस दिन के बाद सिमरन को अपनी सौतेली माँ और सास दोनों से बहुत प्यार मिलता है।
दोस्तों, अगर आपको ये कहानियाँ पसंद आई हो तो like, share, comments and subscribe ज़रूर करें। Thanks for watching.